नमस्ते, स्वागत है आपका Stolo में, Options trading और paper trading platform. मेरा नाम है यश और आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे चार्ट की जो आपको जानकारी देगा अलग-अलग स्ट्राइक की एक ही चार्ट पर। इस फीचर का नाम है Multistrike OI. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे analysis में। यहाँ जाने के बाद हमें यहीं पर open interest के अंडर Multistrike OI दिखाई देगा। हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम यहाँ पर आएंगे हमें दो स्ट्राइक के open interest के चार्ट दिखाई दे रहे हैं, जो कि अभी आपके एट द मनी वाले Strike rate है। इसमें जो चीज़ हम सबसे पहले देख पा रहे हैं वो है एक्सपायरी डेट। तो एक्सपायरी डेट पर आप जैसे ही यहाँ क्लिक करेंगे आप यहाँ चूज़ कर पाएंगे कि आपको कौन सी एक्सपायरी की मल्टी स्ट्राइक open interest का चार्ट चाहिए। जुलाई 20 या फिर जुलाई 27 आप चूज़ कर सकते हैं और आपको अलग-अलग Strike rate के बार ग्राफ एक ही चार्ट पर दिखाई देंगे। पहला वाला है आपका कॉल और दूसरा वाला है आपका पुट। एक्सपायरी डेट के बाजू में आपको दिखेगा स्ट्राइक्स, जहां पर आप अलग-अलग स्ट्राइक को ऐड कर सकते हैं। जैसे कि आप यहां पर जाके 19,450 का एक पीई का ऐड कर सकते हैं और फिर आप उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचास का सी का आप ऐड कर दीजिए। तो आपको ये दोनों चार्ट यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। ऐसे आप जितने चाहे आप उतने ऐड कर सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद आपका यहाँ एक्सपैंड का फीचर आता है, जिसको आप क्लिक करके इस पूरे चार्ट को एक बड़े स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। यहाँ से बाहर आते सी आपको यहाँ पे स्केल दिखाई देगी। तो ये वाली जो लेफ्ट साइड में आपको स्केल दिखाई दे रही है वो है आपके इंस्ट्रूमेंट के प्राइस का स्केल है और राइट साइड में आपके open interest का स्केल है। नीचे में आप टाइम का स्केल देख पा रहे हैं, सवा नौ से ग्यारह उनचालीस तक का, जो कि अभी का समय है। ये था Multistrike OI analysis. ऐसी और जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें Stolo पे, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे, धन्यवाद।